नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। Capital TV ब्रेकिंग में बड़ी खबर मुंबई क्रूज ड्रग्स केस से जुड़ी हुई सामने आ रही है। Aryan khan को जमानत नहीं मिली है। जी हां, Aryan khan की जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। लंबी देर तक ये सुनवाई हुई, बहुत दिनों से ये कयास लगाया जा रहा था कि आज कहीं ना कहीं आर्यन को राहत मिल सकती है, पर आर्यन को राहत मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। और इस खबर पर ताजा अपडेट के साथ हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, ये हम भी कयास लगा रहे थे कि आर्यन को आज राहत नहीं मिलेगी, हुआ वही।
देखिए, ये केस ऐसा है कि जिसके अंदर NCB ने कई सारे सबूत इकट्ठा कर लिए हैं इस पूरी ड्रग मंडली के खिलाफ। और जिस दिन कोर्ट ने कहा कि हम 20 तारीख को इसका डिसीजन लेंगे और इस दौरान हम सारे व्हाट्सएप चैट को पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे, उसी दिन ये तय हो गया था कि मसला बहुत ही गंभीर है और ये बेल मिलने की उम्मीद इसमें बहुत ही कम नज़र आ रही थी। वो इसलिए क्योंकि NCB की तरफ से बार-बार कहा जा रहा है कि ठीक है, आर्यन के पास से कोई बरामदगी नहीं हुई, लेकिन जिस शख्स के पास से बरामदगी हुई और जो इन लोगों ने बातचीत कही है कि भाई वो ड्रग्स मज़ा लेने के लिए लोग जा रहे थे, ये क्रूज पर जा ही रहे थे मौज मस्ती करने के लिए, जिस दौरान ये लोग ड्रग्स लेंगे। तो ये जो तीन लोगों का जो बेल पिटिशन रिजेक्ट हुआ है, तीनों के पास से कुछ न कुछ सामान मिले हैं। एक तो गाड़ी का इस्तेमाल हुआ आर्यन का, उसके ड्राइवर को गिरफ्तार किया गया। मतलब ये कि वो इनोसेंट नहीं है, ये जज साहब उनको समझ में आ गया। लेकिन NCB की तरफ से देखिए, मैं बार-बार इस बात को कह रहा हूं कि ये जो पूरा मसला है ये सिर्फ कानून के दायरे में नहीं है कि भाई आप आम कोई आरोपी होता, किसी के पास से अगर कोई ड्रग्स नहीं बरामद होता है तो उसको मिनटों में बेल मिल जाते हैं, लेकिन इसे क्यों नहीं मिल रहा? इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि इसके जो व्हाट्सएप चैट्स हैं उसके अंदर ऐसे ऐसे तथ्य, ऐसे ऐसे खुलासे हैं कि जिसे देख के सुन के जज साहब को भी ये वो कन्विंस हो गए कि ये मसला गंभीर है and it requires further investigation. अब इसमें क्या-क्या चीज़ आई है, एक तो व्हाट्सएप चैट में और भी कई बड़े-बड़े लोगों के नाम हैं। अब ये खबर आ रही है कि किसी फिल्म एक्ट्रेस, उसका नाम अभी तक सामने नहीं आया है, उसके साथ लिंक है और उसको वो ड्रग्स के लेन देन की बातचीत ये व्हाट्सएप चैट से निकल रही है।
उसके साथ भी लिंक।
मतलब ये कि अगर उसमें ये समझ में आता है कि वो न सिर्फ ले रहा था, एक्ट्रेसेस को दे भी रहा था, तब तो ये मसला ट्रांसपोर्टेशन का हो जाएगा, ड्रग पेडलिंग का हो जाएगा। फिर दूसरा एक और बड़ा जो मसला आया कि भाई मोतिहारी के जेल से एक ड्रग पेडलर को NCB वहां से उठा के लेकर के आई है। क्यों लेकर के आई? क्योंकि वो व्हाट्सएप चैट से इन लोगों से पूछताछ के दौरान ये मालूम चला कि एक इंटरनेशनल ड्रग रैकेट से ये लोग जुड़े हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये मसला किसी चार पांच दोस्तों के ड्रग्स लेने का नहीं है। ये बीमारी और भी गंभीर है जिसका जज साहब ने संज्ञान लिया और ये अपने आप में इस बात की पुष्टि हो रही है कि जो NCB कोर्ट के अंदर ये जो दावा कर रही है कि ये लोग एक इंटरनेशनल ड्रग रैकेट से इनका जुड़ाव है, उससे ये जुड़े हुए हैं और कई सालों से इस काम में ये लिप्त हैं, इसलिए जो बेल जो है वो रिजेक्ट किया गया है। अब इनको जेल में रहना पड़ेगा, जब तक ये न्यायिक हिरासत है तब तक ये लोग वहाँ पे रहेंगे। और उसके बाद फिर NCB अगर ये कहती है कि उन्हें और भी फर्दर इन्वेस्टिगेशन करना है और भी हमें
जी बिल्कुल, क्योंकि NCB बार बार ये दलील दे रही है कि जिस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया है उसके पुख्ता सबूत NCB के पास है, तो एक एक सबूत भी अब धीरे धीरे बाहर आ रहे हैं।
देखिए, सबूत है फिर भी बेल मिल जाता। NCB कह रही है कि ये बहुत ही बड़ा खेल है और इस खेल में हमें इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है। ये लोग जिन्हें हमने गिरफ्तार किया है इनको हिरासत में रख के इनसे पूछताछ, जो दूसरे जो आरोपी हैं इस रैकेट में और भी जो चौदह पंद्रह लोगों की जो बीस से ज़्यादा गिरफ्तारी हुई है, इन सब लोगों से इनका क्रॉस कनेक्ट माने क्रॉस क्रॉस क्वेश्चनिंग की जाएगी, इनसे बातचीत की जाएगी। तो वो कोर्ट के सामने NCB की दलील ये है कि हमें इस आदमी की और भी ज़रूरत है, अभी हमारा इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं हुआ है, हम अभी और इन्वेस्टिगेट करेंगे और इसलिए हमें इस इसे हिरासत में लेकर के रखना है। आपको याद होगा जब पिछली बार जब इन्हें पंद्रह दिन का जो जुडिशल कस्टडी में भेजा गया, ये लोग NCB अपनी कस्टडी में इसको रखना चाह रहे थे, लेकिन फिर भी जज ने कहा कि नहीं, इनको आप जो है जुडिशल कस्टडी में लेकर के जाएं, तो वो आर्थर रेड रोड जेल में वो चले गए। तो अभी इनको जेल में जो है रहना पड़ेगा। और
जी बिल्कुल, अब खबर ये सामने आ रही है कि आर्यन के वकील अब हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे।
बिल्कुल ये उनका अधिकार है, ये उनका अधिकार है कि भाई अगर आपके ये जो स्पेशल कोर्ट ने रिजेक्ट किया है वो हाई कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट में फिर वही दलीलें, वही सारी बातें होंगी, वो वो सारी चीज़ें रिपीट होंगी। हाई कोर्ट से बेल नहीं मिलेगा तो ये आर्यन की जो लीगल टीम है उनके पास अधिकार है, वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। तो ये कानूनी दांव पेच तो वो चलता रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि इतने सब कुछ हो जाने के बाद अब ये देखिए तीन चार बार कोर्ट से एक भी फेवरेबल जजमेंट या एक भी फेवरेबल बयान, ऑब्जर्वेशन, कमेंट वो Aryan khan के लिए नहीं आया है। यही सबसे बड़ी चिंता का विषय है। और ये जो तमाम दलीलें दी जा रही थी कि भाई इनके पास से नहीं आया है, अब आप वो उन्होंने बहुत सारे केसेस के एग्जाम्पल्स दिए कि भाई इनके पास भी नहीं मिला, इनके पास भी नहीं मिला और इसलिए उनको बेल मिल गया, हमारे क्लाइंट Aryan khan को भी आप दे दें। लेकिन ये जो केस है ये it is similar to रिया खान के भाई के जैसा है कि जो रिया खान के भाई के पास से भी उसके कोई, आ, ड्रग्स बरामद नहीं हुआ था, लेकिन व्हाट्सएप चैट थे, वो इकरार किया, वो कबूल किया कि वो अपनी बड़ी दीदी के लिए वो ड्रग्स लेकर के आता था और इसलिए जो है वो उसमें फंस गया, तो बहुत दिनों तक वो जेल में ही रहा। लेकिन जब NCB की तरफ से ये कहा गया कि भाई अब इसका काम हो गया, हमें जितनी पूछताछ करनी थी वो पूछताछ हो गई, अब हम चार्जशीट दायर करने जा रहे हैं, ये सारा कुछ होने जा रहा है, तो उसको लेकर के फिर उनको वापस बेल मिल गई। अब रिया चक्रवर्ती को भी मिल गया और बाकी ये लोग जो है अपना,
लेकिन फिलहाल तो आर्यन की मुश्किलें कम होती हुई नहीं दिख रही है। आर्यन के साथ साथ उनके जो साथी थे उनकी भी जमानत याचिका खारिज हो गई है सर।
सारे लोगों की होगी, क्योंकि ये एक साथ एक प्लान, एक तरह के ड्रग्स, एक तरह का सब कुछ, ये पूरा गैंग जो है एक साथ वहाँ क्रूज के ऊपर मौज मस्ती और ड्रग्स के, के लिए जा रहा था। तो अगर ये सिर्फ मौज मस्ती के लिए होता, सिर्फ पहली बार होता, तब तो बेल मिल गई होती। लेकिन इन लोगों के फ़ोन से जिस दिन लोगों के नाम निकल रहे हैं और जिस तरह की बातें निकल रही हैं वो सीरियस है और इसलिए इनको बेल नहीं मिल रहा है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो दर्शकों को एक बार फिर से पूरी डिटेल्स बता देते हैं कि कब कब क्या क्या हुआ। दरअसल 2 अक्टूबर को NCB ने छापेमारी की थी और छापेमारी में Aryan khan सहित कई लोगों को हिरासत में लिया गया। उसके बाद 3 तारीख को इन सभी आरोपियों की गिरफ्तारी की गई। उसके बाद 4 अक्टूबर को Aryan khan के साथ साथ सभी लोगों को अदालत में पेश किया गया और पेशी से जो भी डिटेल्स निकल के सामने आई उसके आधार पर Aryan khan के संबंध बताए गए तस्करी से जुड़े हुए और अदालत ने Aryan khan की कस्टडी 4 अक्टूबर को 7 अक्टूबर तक के लिए बढ़ा दी थी। बात अगर अब 7 अक्टूबर की करें तो 7 अक्टूबर को NCB ने फिर से Aryan khan को रिमांड पर देने की मांग की, लेकिन अदालत ने उसे मना कर दिया, उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया 7 अक्टूबर को और जमानत याचिका उसी दिन दायर की गई थी। उसके बाद अब 8 अक्टूबर पे आते हैं तो अदालत ने Aryan khan और उनके जो साथी है Arbaaz Merchant Munmun Dhamecha की जमानत का याचिका रद्द कर दी थी। उसके बाद 9 अक्टूबर को सुनवाई होती है, Aryan khan की ओर से दोबारा जमानत याचिका दायर की गई और कहा गया कि उन्हें गलत तरीके से दोषी करार दिया जा रहा है, लेकिन उसके पास से कोई ड्रग्स नहीं मिले। ऐसी दलीलें बार-बार दी जा रही थी, आज भी ये दलीलें दी गई, लेकिन एक बार फिर से 8 तारीख को उनकी जमानत याचिका खारिज हुई। उसके बाद 11 अक्टूबर को Aryan khan के वकील ने जमानत याचिका पर जल्द सुनवाई करने की मांग की और कोर्ट ने इस मामले में 13 अक्टूबर तक जवाब देने को कहा था और 13 अक्टूबर को फिर से सुनवाई होती है, फिर एक दिन के लिए इस पूरे मसले को टाल दिया जाता है। 14 अक्टूबर को सुनवाई होती है और कोर्ट फैसला सुरक्षित रख लेता है, ये बताते हुए कि इस पूरे मामले में अब 20 तारीख को सुनवाई होगी और आज 20 तारीख है, आज ये फैसला आ चुका है और सभी की निगाहें आज के फैसले पर टिकी थी। तो बड़ी अपडेट Capital TV ब्रेकिंग में आपको बता दें कि जमानत याचिका Aryan khan के साथ साथ उनके आरोपी दोस्तों की भी खारिज हो चुकी है, यानी कि अब Aryan khan को जेल में ही रहना होगा। इस खबर पर Capital TV की नजर बनी हुई है, देखते रहिए Capital TV. फिलहाल कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।